हरे कृष्णा। ओम ज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। तो आज हम है Elevation To Krishna Consciousness, Krishna भक्ति की प्राप्ति या कृष्ण भक्ति में उन्नति, अनुवाद ऐसा भी कर सकते हैं। तो उसमें से जो पुस्तक है, मतलब विशेष रूप से जो है, आज हमें शुरुआत के जो तीन चैप्टर हैं तो उसका अनुवाद करेंगे, उसका सारांश देखेंगे, क्योंकि मतलब एक घंटे में तीन छः जो चैप्टर है टोटल, तो सबका एक सेशन में वैसे संभव नहीं है। तो शुरुआत के जो तीन चैप्टर है उसका ओवरव्यू हम देखेंगे। और मैंने आज वो सब चैप्टर पढ़े भी और उसका मैंने कुछ अपने नोटबुक्स में कुछ पॉइंट्स भी सब लिखे हैं, ऑलमोस्ट सात पेज है। तो समरी उसमें क्या है पॉइंट्स और पूरी बुक्स का जो थीम है वैसे, मतलब हम शुरू करें उससे पहले देखिए बुक जो है Elevation To Krishna Consciousness, तो उसमें एक चैप्टर है भगवान की शक्तियाँ, जिसमें भगवान की शक्ति विशेष रूप से राधा रानी के ऊपर प्रभुपाद ने कई फिलोसॉफिकल पॉइंट्स या डिटेल्स में काफ़ी सारे पॉइंट्स दिए हैं, जिसके ऊपर एक भक्ति विकास महाराज का प्रवचन भी है, जिसमें वो बताते हैं कि श्रील प्रभुपाद की छोटी पुस्तक भी ऐसे नहीं कि उसमें कुछ कम फिलोसॉफी है, उसमें भी काफ़ी उच्च विषयों का तत्व ज्ञान दिया गया है। तो शुरुआत के तीन चैप्टर है, काफ़ी प्राइमरी है, इंट्रोडक्शन है, और पर आगे जो चैप्टर है खास करके वो चैप्टर कृष्णा और भगवान की शक्ति और भगवान के बारे में, तो उसमें कई फिलोसॉफिकल पॉइंट्स भी हैं, तो उसकी चर्चा हम अगली बार करेंगे। तो शुरुआत करते हैं। हम सब चाहते हैं कि कृष्ण भक्ति में हमारी उन्नति हो। इस बुक का इंग्लिश में टाइटल है Elevation To Krishna Consciousness, और उसका अनुवाद वैसे होना चाहिए कि कृष्ण भक्ति में उन्नति कैसे करें। हम सब उन्नति करना चाहते हैं, तो प्रभुपाद जी हैं इसीलिए शुरुआत में ही लिखते हैं कि हमें गुरु से शुरुआत करनी पड़ेगी। अगर आप पुस्तक देखे होंगे तो, तो शुरुआत में ही पुस्तक में बताया है। अभी मैं दूसरी स्क्रीन ऑन करता हूँ, मतलब आप पुस्तक भी आप खुद देख पाएंगे। तो शुरुआत में ही यहाँ पर है बताया गया है कि प्रभुपाद है शुरुआत करते हैं, मतलब शायद प्रभुपाद के प्रवचन से है। तो ओम अज्ञान तिमिरान्धस्य ज्ञानांजन शलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः। तो कृष्ण भक्ति में उन्नति करने के लिए सबसे पहली जो आवश्यकता है वो आध्यात्मिक गुरु की है। और हम भक्ति में उन्नति क्यों करना चाहते हैं? क्योंकि कृष्ण भावनामृत में उन्नति अगर नहीं करते हैं तो हम भौतिक जो चेतना है वहीं पर बने रहेंगे। कृष्ण भक्ति में उन्नति यानी कि भौतिक चेतना से आध्यात्मिक चेतना में जाना और फिर उसमें भी आगे प्रगति करते रहना है। तो गुरु इसलिए बहुत आवश्यक है। और गुरु स्वीकार करने से क्या फर्क पड़ता है, वही प्रभुपाद है शुरुआत में बताते हैं कि ये वैदिक पद्धति है गुरु स्वीकार करने से फ़र्क ये पड़ता है कि हर एक व्यक्ति में, प्रभुपाद आगे यहाँ पर लिखते भी हैं आगे कि हम सब में चार प्रकार की त्रुटियाँ होती हैं। तो ये सब त्रुटियाँ हैं, चार जो दोष है सब जीवों में पाए जाते हैं। और उन चार दोषों से अगर हमें मुक्त होना है तो हमारे लिए वो आवश्यक है कि हम गुरु से ज्ञान प्राप्त करें। इवन भौतिक शिक्षा भी अगर आप देखें, चाहे संगीत हो या गणित हो या कोई भी विषय है, अगर आप अनुभवी शिक्षक से सीखते हैं तो आपका काम काफी आसान हो जाता है, कई गलतियाँ आपको वापस दोहराना नहीं पड़ेगा। इंग्लिश में कहते हैं कि we need not to invent wheel again, हमें वापस पुनः चक्र की का अन्वेषण करने की आवश्यकता नहीं है। तो गुरु स्वीकार करना आवश्यक है क्योंकि हम जो ज्ञान प्राप्त करते हैं संसार में वो चार त्रुटियों से युक्त होता है। और गुरु का अर्थ ही है कि शब्द प्रमाण, और गुरु है उनको ज्ञान प्राप्त होता है उनके गुरु से, और मूल जो आधार है वो वैदिक साहित्य है।
एक मिनट बताओ। सबके रेड आ रहा मेरा क्यों नहीं आ रहा ये फिर रेड ये सबका रेड आ रहा है।
हरे कृष्णा,
सबका रेड आ रहा है।
हाँ ये चीज है ये वाले।
कुछ तकलीफ है? आ, मेरे ख्याल से सब ऑडियो वीडियो और सब टेक्स्ट सब ठीक है ना? मेरे ख्याल से सब। आप लोग कुछ लिखना है तो चैटिंग भी लिख सकते हैं, मैं कंप्यूटर से कर रहा हूँ तो आप कुछ भी है अपना क्वेश्चन या जो भी है वो चैटिंग में भी लिखेंगे तो भी, और एंड में हम क्वेश्चन आंसर लेंगे तो हैंड रेज भी कर सकते हैं, बराबर। तो हम शुरू रखते हैं। तो चार दोषों से युक्त होते हैं, इसीलिए हमें वैदिक साहित्य, क्योंकि गुरु भी है उसी वैदिक साहित्य के आधार पर ही हमें ज्ञान प्रदान करते हैं। तो श्रील प्रभुपाद है इसी के आगे चर्चा करते हैं। आगे प्रभुपाद है ये चार दोषों का वर्णन करने के बाद है श्रील प्रभुपाद सीधा उस श्लोक पर आते हैं चौथे अध्याय की शुरुआत में, जिसको भगवान बोले हैं, इमं व्यवस्वते योगम प्रोक्तवान अहम अव्ययम विवस्वान मनवे प्राह मनुरिक्ष्वाकवे ब्रवीत। तो भगवान अर्जुन को भी ये बात बताते हैं कि ये जो ज्ञान प्राप्त करने की जो तरीका, ये तरीका है, और वो आदि मतलब युगों से सृष्टि की शुरुआत से चलता रहा है। भगवान है ब्रह्मा जी को ज्ञान प्रदान करते हैं, विवस्वान को ज्ञान प्रदान करते हैं, फिर उसी परंपरा में मनु, इक्ष्वाकु और ऐसे परंपराएँ चलती हैं। तो ये परंपरा जो पद्धति है, वर्तमान में लोग है, इनकी फैशन है कि हम परंपरा में नहीं मानते, हम तो नया इन्वेंशन करेंगे, हम भगवत गीता का अपना एक नया अर्थ निकालेंगे। भगवत गीता के आपके बहुत सारे वर्जन मिल जाएँगे, आप अगर अमेज़न पर जाएँगे तो बहुत सारे नए नए ऑथर आ गए हैं, लेखक आ गए हैं जो गीता को अपने अपने तरीके से अर्थघटन करते हैं। पर ये नया कोई अर्थघटन प्रभुपाद कहते हैं कि हमें करने की जरूरत नहीं है। इंग्लिश में कहावत भी है ना कि old wine and new bottle, तो वही वस्तु वही ज्ञान है। हो सकता है कि हम उसको प्रस्तुत करने का तरीका हमारा है, जैसे हम ऑनलाइन अभी कर रहे हैं प्रस्तुत, तो प्रस्तुत करने के तरीके बदल सकते हैं, पर ज्ञान तो यथावत वही का वही है। हमें जो कंटेंट है उस पर कोई परिवर्तन करने की आवश्यकता नहीं है। तो प्रभुपाद जी इसी के ऊपर भार देते हैं कि अर्जुन की भांति हमें शिष्य बनना पड़ेगा, तभी हम एक ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं, उसके बिना एक ज्ञान प्राप्त करना संभव नहीं है। तो अर्जुन की योग्यता जो थी वो है एकाग्र चित्त से सुनना, प्रश्न करना, बारंबार प्रश्न करना, सेवा करना और श्रद्धा से गुरु से सुनना, ये कई उनकी योग्यता है। फिर भगवान प्रभुपाद है आगे चर्चा करते हैं कि वेद मतलब क्या है। जब भी किसी को पूछे कि वेद कितने हैं, वेद वेद मतलब उसमें चार जो संहिता है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद और सामवेद, ये संहिता भी आ जाती है, उपनिषद भी आ जाते हैं, पुराण भी आ जाते हैं, इतिहास और रामायण, मतलब महाभारत और रामायण, ये सब आ जाते हैं। वेद मतलब ऐसा नहीं कि चार जो पुस्तक है वही वेद है, वो चार वैदिक संहिता है कि जिसमें मंत्र है, फिर उपनिषद भी है, ब्राह्मण ग्रंथ है, आरण्य ग्रंथ है, अनेक ग्रंथ है जो मिलकर वैदिक साहित्य बनता है। प्रभुपाद जी कहते हैं कि वेद मतलब ज्ञान, ज्ञान जो भगवान से आता है उसी को वेद कहते हैं, और ये लिमिटलेस है, इसकी कोई मर्यादा नहीं है। मतलब अभी जो उपलब्ध है वो कुछ भाग हमारे पास उपलब्ध है, पर जब कोई व्यक्ति ज्यादा योग्य है तो उसके लिए ज्यादा उपलब्ध भी है। देवलोकों में यही वैदिक साहित्य और सौ गुना हजार गुना अधिक विस्तृत रूप में होता है। तो जो वैदिक जो ज्ञान है, हमें उसमें दो प्रकार का ज्ञान प्राप्त होता है, उसमें भौतिक ज्ञान भी है, आध्यात्मिक ज्ञान भी है। वेदों में मतलब जैसे कि इस प्रकार से ग्रह मंडल इत्यादि है, या रसायनों का कैसे प्रयोग करना है, कैसे औषधियाँ बनानी है, धनुर्वेद, धनुष विद्या, तो ये सब का भी वर्णन मिलता है और साथ साथ में आध्यात्मिक ज्ञान का भी वर्णन मिलता है। तो भौतिक ज्ञान का वर्णन या मतलब यानी कि पृथ्वी संसार कैसे बना है, जैसे भूमि रपो नलो वायु खम मनो बुद्धि रेव च अहंकार इत्यमे भिन्ना प्रकृति अष्टधा। तो भगवान भगवत गीता में भी भौतिक जगत के बारे में ज्ञान प्रदान करते हैं कि आठ तत्वों से सृष्टि बनती है, हमारे सबके शरीर भी ये आठ तत्वों से बनते हैं। तो भौतिक जगत के बारे में ज्ञान है तो वेदों में है, और आध्यात्मिक जगत के बारे में ज्ञान है। भौतिक जगत के बारे में ज्ञान हमें वर्तमान के विज्ञान से भी सीखने को मिलता है, पर आध्यात्मिक ज्ञान है उसका कोई भी, प्रभुपाद जी कहते हैं कि there is no department of knowledge the modern university where the knowledge of the soul is taught. कहीं भी कोई विद्या की ऐसी शाखा नहीं है कि जहां पर आत्मा का विज्ञान सिखाया जाता है। आ, सिर्फ हमें परंपरा के माध्यम से ही ये आध्यात्मिक ज्ञान प्राप्त होता है। तो आध्यात्मिक जगत के बारे में ज्ञान है वो सिर्फ वेदों से ही मिलेगा। भौतिक जगत संसार का ज्ञान तो थोड़ा बहुत हम है विज्ञान से भी प्राप्त कर सकते हैं, वेदों से भी प्राप्त कर सकते हैं, वेदों में परफेक्ट मिलेगा। तो ये दोनों वस्तु जो है तो वो सनातन धर्म में प्रदान करता है। तो सनातन धर्म का अर्थ ही है कि जो सनातन है। और प्रभुपाद फिर है मतलब तात्पर्य में आगे मतलब मतलब जो आगे बताते हैं कि आध्यात्मिक जगत वो जगत है कि जहां न तद्भासति न सूर्यो न शशांको न पावक, वहां सूर्य चंद्र इत्यादि होते हैं, पर उनके प्रकाश पर आध्यात्मिक जगत निर्भर नहीं है। और इस संसार में हमें अंधकार दूर करने के लिए सूर्य चंद्र कम से कम विद्युत की जरूरत होती है, सूर्य चंद्र भी नहीं है तब विद्युत का हम प्रयोग करते हैं। पर वो पर, जो जगत है वो पर है, हमारे आंखों से, हमारी रॉकेट साइंस हमारे टेलीस्कोप सबसे परे है। वो ज्ञान है हमें सिर्फ़ परंपरा से प्राप्त होता है। तो यहाँ पर वैदिक धर्म जो है उसी को सनातन धर्म कहते हैं। प्रभुपाद जी आगे लिखते हैं कि वैदिक धर्म ऐसा नहीं है कि जैसे प्रभुपाद जी कहते हैं कि ईसाई धर्म का इतिहास 2000 साल है और इस्लाम का 1300 साल या 1400 साल अगर कहे, पर सनातन धर्म का इतिहास कितना है? वो है 1400 साल। तो उसका कोई मर्यादा नहीं है। मतलब चौदह सौ साल तो इनका है, पर वैदिक धर्म का कोई मर्यादा नहीं है। वो सनातन है, शाश्वत है और उसी को सनातन कहते हैं, सनातन धर्म कहते हैं। फिर प्रभुपाद जी है, आगे है, लिखते हैं कि सनातन धर्म जो है उसमें आत्मा आध्यात्मिक जगत से भौतिक जगत में कैसे आता है उसका ज्ञान हमें प्रदान किया गया है। फिर प्रभुपाद जी है काफी, क्योंकि अब विज्ञान की बात चल रही है, वेद की बात चल रही है, तो स्वाभाविक रूप से आधुनिक जो विज्ञान है उसकी बात भी आएगी। जहाँ पर आधुनिक विज्ञान में आत्मा के बारे में क्या बताया गया है कि कोई आत्मा नहीं होता है, शरीर ही सब कुछ है। और फिर डार्विन की बात प्रभुपाद है यहाँ पर काफी करते हैं कि वर्तमान युग में डार्विन द्वारा स्थापित जैविक पदार्थों के विकास के सिद्धांत ये तो उच्च शिक्षा में पढ़ाए जाते हैं। और पद्म पुराण से में मिलता है ज्ञान की चौरासी लाख योनियां है, और वहां पर जो योनियों की उत्क्रांति है वो किस आधार पर बताई गई है, वो चेतना के आधार पर बताई गई। और डार्विन जो है वो जो बताते हैं वो क्या है, वो है सिर्फ शरीर की उत्क्रांति, और शरीर की उत्क्रांति नहीं होती है, आत्मा की उत्क्रांति होती है, वो हमें वेदों से पता चलता है। तो प्रभुपाद जी हैं डार्विन के जो विचार है उसका खंडन करते हैं और वैदिक जो विचारधारा है उसको प्रस्तुत करते हैं। फिर प्रभुपाद जी कहते हैं कि आ, ये जो शरीर है, आगे प्रभुपाद बताते हैं कि हमेशा यहाँ कल्प के अंत में संपूर्ण जो सृष्टि है वो नाश हो जाती है और कल्प के प्रारंभ में वापस सृष्टि प्रारंभ होती है। तो ये भगवत गीता में भगवान है नौवें अध्याय में बताते हैं। तो जब प्रलय हो जाता है और फिर पुनर्जन्म होता है, अब पुनर्जन्म होता है तो क्या होता है, प्रभुपाद फिर आगे बताते हैं कि चार प्रकार के दुख जो है, जन्म, मृत्यु, जरा, ये रोग, ये सब दुख भोग, भोगने हमें मिलते हैं। तो कोई भी बुद्धिमान व्यक्ति है उसको विचार आएगा कि ये क्यों बारंबार जन्म होता है, फिर वापस मृत्यु, फिर वापस जन्म, तो ये किसने बनाया, क्यों बनाया है? ऐसी जिज्ञासा हर एक व्यक्ति को होनी चाहिए। जिसको भी कष्ट मिलते हैं तो उसको कष्ट का कारण ढूंढना चाहिए। हम सब भी वैसे जब बीमार होते हैं तो डॉक्टर क्या करते हैं, डॉक्टर जाते हैं और तुरंत हमारा खून लेंगे, फिर उसको लेबोरेटरी में भेजेंगे और ढूंढने का प्रयास करेंगे कि इनको कौन सा रोग है। तो ये तो एक रोग ढूंढने के लिए हम इतना प्रयास करते हैं, पर मनुष्य जीवन के कष्टों का मूल कारण है ढूंढने का हम प्रयास नहीं करते हैं। तो प्रभुपाद जी यही कहते हैं कि यही मनुष्य जीवन में विशेष रूप से हमें जानने को मौका मिला है कि हमने चार दुख जो है उसको वो उसका कारण ढूंढ सकते हैं और आ, उसी के लिए मनुष्य जीवन मिला है। और फिर फिर प्रभुपाद जी उदाहरण देते हैं ऋषभ देव का। काफी विस्तार से प्रभुपाद बता रहे कि महर्षि ऋषभ देव ने अपने पुत्रों को उपदेश दिया है, मेरे प्रिय पुत्रों, मानव जीवन है, तुम्हें सुंदर शरीर प्राप्त मिला है, पर एक कुकर और शुकर की।
बल्कि दिव्य तप के लिए है। तो ये बात हमें समझनी चाहिए कि हम पढ़ाई के लिए, नौकरी सबके लिए समय निकालते हैं, पर महत्वपूर्ण है कि हम कितना समय है दिव्य तप के लिए निकालते हैं, चैंटिंग के लिए, भगवद गीता पढ़ने के लिए, आध्यात्मिक कार्यों के लिए है मनुष्य जीवन जितना आध्यात्मिक कार्य किए, आज हमने एक घंटा या दो घंटा आध्यात्मिक कार्य किए तो समझना चाहिए कि वही इतना ही हम वास्तव में जी है, बाकी का जो समय है वो तो व्यर्थ में ही शरीर के कार्यों में चला जाता है। तो प्रभुपाद आगे बताते हैं कि ये इस प्रकार का ज्ञान जब दिया जाता था तब युधिष्ठिर महाराज जैसे और भरत महाराज जैसे धार्मिक राजा है वो समाज के नेता बनते थे। पर जब डार्विन की विचारधारा के अनुसार जब ज्ञान दिया जाता है तो हिपीस बनते हैं। फिर प्रभुपाद उदाहरण भी दिए कि विदेश में मतलब कुछ न्यूयॉर्क में प्रभुपाद यहाँ देखिए न्यूयॉर्क में वो फिर उदाहरण देते हैं कि कुछ लोग लड़के इकट्ठे हुए और वो निर्वस्त्र होकर आ, को सुअर के साथ है कीचड़ में घस धुस धस गए और सुअरों के साथ खेलने लगे। विदेशी लोग हैं थोड़े ज्यादा ही मतलब उनमें पागलपन होता है, तो उनको लगता है कि हर प्रकार का सुख हमने भोगा है, पर सुअर को क्या सुख मिलता है वो तो एंजॉय कर रहा है, तो चलो उसका सुख भी हम थोड़ा भोगते हैं। तो सुअर ने भी कपड़े नहीं पहने, चलो हम भी कपड़े नहीं पहनेंगे, वो भी कीचड़ में, चलो हम भी कीचड़ में जाएंगे, वो खाता है वही हम खाएंगे। तो ऐसे पागलपन में लोग हिप्पी बन रहे हैं क्योंकि उनका विचारधारा है डार्विन के अनुसार है। और जब वैदिक विचारधारा है तो युधिष्ठिर महाराज, भरत महाराज जैसे उच्च मतलब विचारधारा वाले लोग है बनते हैं। और इस प्रकार से सुअर की तरह मनुष्य जीवन जीने के लिए नहीं मिला है। और इसलिए प्रभुपाद आगे कहते हैं कि व्यक्ति को है चार नियम जो है उसका पालन करना चाहिए फिर, और तभी आ, वो कम से कम मनुष्य पहले चार नियम जब पालन करता है तब वो मनुष्य बनता है। और मनुष्य बनने के बाद उसको ये जब जिज्ञासा करेगा तब वो है आध्यात्मिक मतलब ज्ञान को प्राप्त कर सकता है वेदों के माध्यम से। तो प्रभुपाद है इस चैप्टर के अंत में कहते हैं कि कृष्ण भावना मृत में व्यक्ति के चार नियम का पालन करना चाहिए और अपने जीवन को ऋषभदेव ने जैसे बताया उसके लिए आध्यात्मिक आनंद के लिए शुद्ध जीवन व्यक्ति को जीना चाहिए, तभी वो है उसका जीवन मनुष्य जीवन सार्थक है। और फिर अंत में प्रभुपाद जी कहते हैं कि आध्यात्मिक जगत जो है वो शुष्क कल्पना नहीं है जैसे लोग विचार करते हैं। वैकुंठ में दिव्य आनंद है और उस दिव्य आनंद की अनुभूति है, उसके लिए मनुष्य जीवन मिला है, नहीं कि जन्म मृत्यु जरा व्याधि इत्यादि दुखों को भोगने के लिए। तो असीम आनंद के लिए मनुष्य जीवन है और इसीलिए हमें भक्ति योग हाँ, उसको स्वीकार करना चाहिए। कृष्ण भावनामृत का विकास प्रभुपाद अंत में चैप्टर में लिखते हैं कि जो कृष्ण भावनामृत के विकास के लिए अर्पित हो और तब हमें असीम सुख और असीम आनंद प्राप्त होगा। यही कृष्ण भावनामृत आंदोलन का सार तत्व है। तो उसका सार तत्व यही है कि we elevate our self in Krishna consciousness, हम कृष्ण भावनामृत में आगे बढ़े, उसमें हमारी उन्नति हो। तो पहला चैप्टर है बेसिकली, उसमें आप देखा होगा कि प्रभुपाद जी है शुरुआत करते हैं गुरु से कि व्यक्ति को आध्यात्मिक जीवन में आगे बढ़ने के लिए गुरु की आवश्यकता होती है और गुरु से ज्ञान प्राप्त करने की आवश्यकता इसलिए है क्योंकि हमारे में चार त्रुटियाँ हैं। गुरु वेदों के अनुसार ज्ञान प्रदान करते हैं, वेद है वो हमें आध्यात्मिक और भौतिक दोनों प्रकार के ज्ञान प्रदान करते हैं। वेद से ही सनातन धर्म प्रकट है। वेद में आत्मा का आध्यात्मिक ज्ञान दिया है, भौतिक विज्ञान है डार्विन के द्वारा दिया गया है, जिससे आ, समाज की क्या दुर्दशा हो गई है वो हम, हम समझ सकते हैं, और वैदिक ज्ञान से कैसे राजर्षि बनते थे वो हम देख सकते हैं। दोनों की तुलना हम कर सकते हैं। और मनुष्य जीवन जो ऋषभदेव ने बताया उस प्रकार से सुअर की तरह जीने के लिए नहीं है, परंतु दिव्य तप के लिए है, आध्यात्मिक आनंद के लिए है। तो इस प्रकार से पूरा चैप्टर है, उसमें एक स्टेप बाय स्टेप्स है, हमें प्रभुपाद जी आगे लेकर जा रहे हैं। अब दूसरा चैप्टर है जिसका शीर्षक है सुख के लिए कठिन संघर्ष। ये पूरा जो चैप्टर है उसमें काफी सारी बातें हैं धन के ऊपर की गई है, क्योंकि जैसे सुख की बात आती है तो हमारे मन में एक ही बात होती है कि सुख कब मिलता है, जब मेरे पास बहुत सारे पैसे, बहुत सारे मतलब बहुत सारे पैसे हैं। आ, मेरे पास अभी एक लाख रुपए हैं, थोड़ा सा सुखी हूँ मैं, पर एक करोड़ होता है तो ज्यादा मैं सुखी होता हूँ, क्योंकि एक करोड़ है तो मतलब मैं कार भी अपनी इच्छा के अनुसार, या दस करोड़ होते तो ज्यादा अच्छा होता, क्योंकि एक करोड़ में आजकल मकान भी नहीं आता है। अच्छा सा मकान खरीदने जाएंगे तो भी कम से कम डेढ़ करोड़ रुपये चाहे, फिर कार भी चाहे, फिर कुछ और भी चाहे, मतलब घूमने के लिए चाहे, अच्छा मोबाइल चाहे, फिर कहीं वैकेशन में घूमना है, बैंक बैलेंस भी चाहे, तो कई वस्तु है। तो लोगों को लगता है कि कुछ करोड़ रुपये तो मेरे पास कम से कम होना चाहिए, तब शायद मैं ज्यादा सुखी बनूंगा। तो सुख के लिए कठिन संघर्ष हम सब कर रहे हैं। तो शुरुआत होती चैप्टर की, प्रभुपाद जी कहते हैं कि भगवान सच्चित और आनंद है, भगवान सच्चित और आनंद है, और उनका मतलब शरीर दिव्य है, शाश्वत है, पूर्ण ज्ञान और आनंद से युक्त है। क्योंकि आनंद भी शब्द जब हम सुनते हैं, ज्ञान भी सुनते हैं, तो हम इसी संसार का ज्ञान, इसी संसार का जो आनंद है, उसी के साथ उसकी तुलना करते हैं। मतलब क्या है कि जैसे चीनी है, हमने अगर जैसे कुछ वस्तु नहीं खाई, मीठी वस्तु, गुलाब जामुन नहीं खाए, तो हम कहेंगे भाई चीनी से बहुत ज्यादा बहुत अच्छा मधुर होता है, पर फिर भी आइडिया नहीं आएगा कि गुलाब जामुन कैसा कितना मधुर होता है। चीनी हमने खाई, थोड़ा सा आइडिया आएगा, पर फिर भी चीनी कितनी भी खा लो और उसकी तुलना और गुलाब जामुन की तुलना नहीं हो सकती है। तो उसी प्रकार से आध्यात्मिक आनंद की अनुभूति जो भक्ति योग में लगे हैं उन्हीं को पता होती है कि क्या है। तो प्रभुपाद जी आगे फिर लिखते हैं कि जीव भगवान का ही सूक्ष्म है, अंश है, इसलिए जीव में भी सत चित और आनंद अल्प मात्रा में, भगवान तो विशाल है, अनंत है, तो उनका सुख, उनका आनंद, उनकी शाश्वतता इत्यादि सब गुण है, अनंत है, और जीव में वही गुण अंश मात्र में होते हैं। तो क्योंकि जीव भी सूक्ष्म है, उसके लिए उतना ही पर्याप्त है। तो सनातन सुख की हम सबको इच्छा होती है, और इसीलिए हम सब कहाँ जाना चाहते हैं? प्रभुपाद लिखते हैं कि सनातन सुख की इच्छा के लिए हम स्वर्गलोक, जनलोक, तपोलोक, महरलोक, ब्रह्मलोक इत्यादि सब जगह जाना चाहते हैं। और हम सबकी यहाँ इच्छा होती है कि कम से कम है हम अमेरिका में पहुँच जाए, या जो ज़्यादा पुण्यशाली जिनको शास्त्रों में का ज्ञान है वो उच्च लोकों में जाना चाहता है। तो कोई व्यक्ति ज्ञानी है वो निराकार ब्रह्म को प्राप्त करना चाहता है, और आध्यात्म और जो भक्त है वो जानता है कि आध्यात्मिक आनंद है वो वैकुंठ में है, तो वहां जाना चाहता है। मतलब सब लोग हैं सुख के लिए भाग रहे हैं, और सुख के लिए कोई इस संसार में इधर एक देश से दूसरे देश में भागता है। ज्ञानी है यहाँ से है ब्रह्म ज्योति में जाना चाहता है, और भक्त है वो अपने निजी जो स्थान है, अपना जो घर है वैकुंठ, वहां पर वापस जाना चाहता है। तो यहाँ पर देखिए फिर प्रभुपाद है आगे वर्णन करते हैं कि जीव जो है वो आध्यात्मिक है। आगे यहाँ पर और उदाहरण प्रभुपाद है यहाँ पर एक मछली का दिया है कि एक मछली जैसे जल से बाहर होती है और भूमि पर कितनी भी उनको सुविधा दी जाए पर वो सुखी नहीं होती, उसी प्रकार से जीव आध्यात्मिक है और वो जो सुख चाहता है, जिन वस्तुओं से सुख चाहता है, वो सब क्या है, वो सब भौतिक है। तो ये इन इनकम्फर्टेबल है। पानी और तेल जैसे एक दूसरे में मिक्स नहीं होते, उसी प्रकार से आध्यात्मिक और भौतिक वस्तुओं को आप मिलाकर कुछ तीस एक वस्तु नहीं, उसको एक नहीं कर सकते हैं, दोनों का स्वभाव अलग अलग है। तो जीव आध्यात्मिक है, भौतिक जगत है, वो भौतिक है, वो विजातीय है, मतलब इसीलिए उसका हर प्रयास उसमें निष्फल जाएगा, कभी भी इसमें सफलता संभव नहीं है। हम कहते हैं कि okay you we get we can get a success in life, हम जीवन में सफलता प्राप्त कर सकते हैं। भौतिक जगत में सफलता जीव के लिए संभव ही नहीं है। आ, मतलब भौतिक रूप से सफलता, क्योंकि वो भौतिक सफलता है उससे जीव को लाभ प्राप्त नहीं होता है। और इसलिए मछली का उदाहरण यहाँ पर बहुत सूटेबल है कि जैसे ही वो अपनी स्वाभाविक अवस्था से बाहर हो जाती है, पानी के बाहर, वो पानी के बाहर उनको आप खाने की वस्तु, उसको खाने की वस्तु जो चाहे वो भी दो तो भी वो सुखी नहीं होंगे, क्योंकि उसका दम घुट रहेगा, उसको ऑक्सीजन नहीं मिल रहा है, तो बाकी सब वस्तु मिले तो भी उसको मजा नहीं आएगा। तो उसी प्रकार की हमारी अवस्था भी होती है। अब आ, दूसरे प्रकार की एक विचारधारा है जिसको निराकारवादी कहते हैं। उनको भी पता है कि भौतिक जगत में आनंद नहीं है, तो उनका विचार है कि भौतिक जगत में जब आनंद का प्रयास करते हैं तो दुख मिलते हैं, इसीलिए हमें आनंद का प्रयास बिल्कुल बंद कर देना चाहिए और अपने आप को शून्य या निराकार में विलीन करने का प्रयास करना चाहिए। प्रभुपाद जी कहते हैं कि निषेध का जो विचार है वो भी ठीक नहीं है, क्योंकि निषेध का विचार है उसमें वो भक्ति जो है उसका भी निषेध कर देते हैं। भक्ति के कार्य, भक्ति का जो आनंद है, भगवान का सच्चित और आनंद जो रूप है उसका भी वो निषेध कर देते हैं। तो चैतन्य महाप्रभु का जो मार्ग है भक्ति मार्ग है, आनंद का मार्ग है, और निराकारवादियों का जो मार्ग है वो क्या है, निषेध का मार्ग है। तो प्रभुपाद है यही आगे चर्चा करते कि श्रीपाद शंकराचार्य द्वारा जो मार्ग है भौतिक कर्मों का सैद्धांतिक निषेध मानव जाति के कुछ लोगों को लाभ कर सकता है, पर इससे क्या होगा कि अधिकतर मनुष्य है वास्तविक जो आनंद है जो चैतन्य महाप्रभु के द्वारा भक्ति मार्ग पर दिया गया उस आनंद से वंचित रहेंगे।
फिर आगे वर्णन आता है कि इस भौतिक जगत में हम सुख चाहते हैं, क्योंकि इस चैप्टर का नाम है सुख के लिए संघर्ष। तो भौतिक सुख यानी कि काम, भौतिक सुख के लिए हम लालायित रहते उसी को कहते हैं काम। और काम जो है उसकी तुलना की गई है सर्प के साथ। सर्प का शरीर बड़ा शीतल होता है, हाँ, और ऐसा नहीं कि अब सर्प का शरीर बहुत शीतल है और एकदम नरम नरम है और एकदम स्मूथ है तो उसको गले में हार के रूप में पहन ले। वो विषैला सर्प है, आपको काटेगा और आपको जहर चढ़ जाएगा। तो उसी प्रकार से भौतिक इंद्रिया है, वो कितनी भी सुंदर हो, हाँ, फिर भी वो उसको विषय, इसलिए संसार के जो पदार्थ है उसको विषय कहते हैं, मतलब जो विष विष से युक्त है। और इंद्रिया जब उसका भोग करती तो वो विष है, उससे शरीर जीव को आनंद नहीं मिलता है, पर उसका परिणाम ये होता है, इसका परिणाम होता है जैसे सर्प काट देता है उसी प्रकार का परिणाम होता है। तो इसीलिए व्यक्ति को पहले तो विचार करना चाहिए कि आनंद क्या है। प्रभुपाद आगे कहते हैं आनंद क्या, आनंद वस्तु क्या है। अब आनंद वस्तु क्या है उसके को समझाने के लिए प्रभुपाद कहते हैं कि कोई गन्ना है वो आ, अगर खाता है तो उसमें रस मिलता है, पर उस गन्ने को किसी ने चबा लिया है तो उसमें से रस नहीं निकलेगा। और फिर कोई अगर बांस के डंडे को अगर चबाएगा तो उसमें तो रस बिल्कुल मिलेगा ही नहीं। तो ताजा गन्ना है उसमें से रस मिलेगा। हाँ, अगर कोई बांस को चबाएगा तो उसमें रस नहीं मिलेगा। बहुत ही इसी प्रकार से कि बांस को आप चबाकर विचार करते हैं कि इसमें से आपको रस मिल जाए। और इस रस को प्राप्त करने के लिए यहाँ पर श्लोक में बताया गया आ ब्रह्म भुवन लोका पुनरावर्तिनो अर्जुन। पूरे संसार में चौबीस जो भुवन है उसमें हम परिभ्रमण करते रहते हैं, उस रस को ढूंढते रहते हैं और फिर भी इस संसार में वापस आना पड़ता है। आज नहीं तो कल हमारी आशा रहती है कि आनंद की, यहाँ पर प्रभुपाद लिखते हैं कि आनंद की आकांक्षा स्वाभाविक और उत्तम है। तो ये आकांक्षा तो हमारी बनी रहती है पर प्राप्त नहीं होता है। हम फिर क्या विचार करते हैं, इदम अद्य मया लब्धम इमं प्राप्त से मनोरथम। आज मेरे पास इतना धन है और मैं अपनी योजनाओं से उसको और करूंगा, इसको यहाँ पर डालूंगा, कहीं कुछ सोना मैं खरीदूंगा, कुछ शेयर मार्केट पे पैसे डालूंगा, कुछ पैसे मैं किसी से धोखा दे दूंगा, किसी का उधार है उसको नहीं दूंगा, तो उस प्रकार से मेरे पास बहुत सारे पैसे हो जाएंगे। अनेक प्रकार की योजनाएं, मतलब वैध और अवैध, मतलब लीगल और इलीगल, सब प्रकार की तरीके व्यक्ति अपनाता है धन को बढ़ाने के लिए। और यही पूरी दुनिया में चल रहा है, चाहे एक देश है दूसरे देश है, सब हमें दिखते हैं ना कभी कभी कि भारत है उसका मित्र है अमेरिका या रशिया, कोई किसी का मित्र नहीं है। सब लोग एक दूसरे के धन के काम ही हैं, एक दूसरे का धन चाहते हैं। जब तक वो एक दूसरे को धन सुविधा आर्थिक लाभ दे सकते हैं तब एक दूसरे के मित्र हैं और बाद में दुश्मन भी बन जाते हैं। ऐसे हम देखते हैं कि जैसे आप किसी के, के साथ किसी से किसी को किसी, किसी से पैसे उधार चाहे तो उसके साथ मित्रता करेगा, पर जैसे उधार पैसे मिल जाते हैं वापस चुकाना हुआ है तो फिर वो दिखाई भी नहीं देता। ये बहुत सामान्य व्यवहार में हम सब देखते हैं, अनुभव करते हैं। तो नास्तिक सभ्यता है वो पूरी इंद्रियों का एक बड़ा जंजाल है। हमारी इंद्रिया हमारी इंद्रिय की तृप्ति के लिए नास्तिक अनिश्वरवादी सभ्यता का बड़ा जंजाल फैलाया गया है और इसमें हमें धन कमाने के लिए पागल होना पड़ता है। आठ घंटे, दस घंटे, बारह घंटे काम करना पड़ता है, रात को भी काम करना पड़ता है, अस्वाभाविक स्थिति में काम करना पड़ता है। तो भौतिकवादी व्यक्तियों ने क्या किया है, संसार के सब जीवों को भी भ्रमित करने के लिए एक पूरा जंजाल उत्पन्न कर दिया है। प्रभुपाद जी कहते हैं आगे कि स्वर्ण मृग के पीछे भागने जैसा है, जैसे भगवान राम भागे थे तो उसी प्रकार से स्वर्ण मृग के पीछे भागने की आशा है, तो उसमें ये स्वप्न की तरह है कि स्वप्न में हमें लगता है कि सुख मिलेगा पर होता नहीं है, स्वर्ण मृग वास्तव में होता नहीं है। तो इसी प्रकार से इंद्रिय तृप्ति का जो जंगल है उसमें भागते रहते हैं, तो शांति तो हमारे से दूर, जितना हम भागते हैं उतना शांति भी हमारे से इतना ही दूर भागती है। तो इसीलिए विषयों को भगवान को अर्पित करना, प्रभुपाद जी कहते हैं कि विषयों को भगवान को अर्पित करेंगे तब हम सुखी होंगे, पर जितने विषय हम स्वयं अपने लिए प्रयोग करेंगे उतने ही ज्यादा दुखी बनेंगे और शांति तो नहीं हमारे से दूर रहेगी। तो शांति चाहे तो विषय है भगवान को अर्पण करो तो शांति प्राप्त होगी। तो धन प्राप्त करने के लिए क्या होता है कि धन प्राप्त करने के लिए लोग वैध और अवैध यानी कि लीगल और इलीगल दोनों प्रकार के तरीका व्यक्ति अपनाता है। और उसकी जो आशाएं हैं, जैसे यहाँ पर वापस एक श्लोक बताया गया है, आशा पाश शतेर्बद्ध, तो आसुरिक लोग हैं, हजारों हजारों प्रकार की इनकी इच्छाएं योजनाएं हैं और इसलिए काम क्रोध इत्यादि से वो हमेशा प्रभावित रहते हैं और अन्यायपूर्वक धन संचय करते हैं। तो ऐसे प्रकार से धन का जो अभाव आ, तो नहीं है, इस पूरे संसार में देखा जाए धन का कोई अभाव नहीं है, पर्याप्त खाने की वस्तु पर्याप्त, हर वस्तु पर्याप्त है। अभाव संसार में शांति का है, क्योंकि वो धन का सदुपयोग करना नहीं जानते हैं, इसलिए धन प्राप्त करने के बाद भी शांत, शांति प्राप्त नहीं होती है। तो वर्तमान में अधिकतर जो जनशक्ति है, मनुष्य जो है, ह्यूमन रिसोर्सेज, उसका ह्यूमन रिसोर्सेज मैनेजमेंट भी चलता है। एक्चुअली ह्यूमन रिसोर्सेज मैनेजमेंट का काम यही होता है कि कैसे ह्यूमन रिसोर्स रिसोर्सेज जो है उनका ज़्यादा से ज़्यादा शोषण किया जाए, एक्सप्लोइटेशन किया जाए, तो उसको धन उपार्जन में लगाया जा रहा है। हथियार बनाने में कितने लोग लगे हुए हैं, कितनी सारी फैक्ट्रियां हथियार बनाने के लिए चलती हैं, और उसका एक ही काम है कि दूसरों को मारना। तो इसी का व्यापार चलता है। कलयुग में है अधर्म का व्यापार अधिक चलता है। तो कई लोग कहते, प्रभुपाद आगे कहते हैं, धन संपदा की पूजा लोग करते हैं, दिवाली आती तो लोग लक्ष्मी पूजा करते हैं ना, तो वो लक्ष्मी तब है जब वो नारायण की सेवा में, अगर नारायण की सेवा में नहीं तो धन है, लक्ष्मी नहीं है, वो माया है, वो आपको भ्रमित करेगी। ये समझना चाहिए, वही धन है, वो लक्ष्मी है जो नारायण की सेवा में लगी है। अगर वो नारायण की सेवा में नहीं लगी है तो समझना चाहिए कि वो धन है, वो माया है और वो हमें भ्रमित करेगी। तो प्रभुपाद है फिर आगे काफी विस्तार से कहते हैं कि अगर हमारे पास धन होता है तो क्या क्या होता है। ज्यादा टैक्सेस लोग सरकार लगा देती है, हमारी अनेक अनेक प्रकार की इच्छाएं होती है, फिर डॉक्टर, वकील, पॉलिटिशियन, कई लोग हमारे से धन लूट लेते हैं, मतलब अलग अलग कारणों के कारण। और फिर कई बार नेचुरल कैलामिटी मतलब प्राकृतिक विपदाएं आ, आ जाती है। तो इस प्रकार से कई प्रकार से हमारा धन है वो खर्च हो जाता है। और लोग आप देखिए कि प्रभुपाद यहाँ उदाहरण भी देते हैं कि एक व्यक्ति ने मतलब बैक टू गॉड मैगजीन जो बहुत सस्ते में आती थी, हाँ, तो उसको लेने के लिए मना मना कर दिया, पर जब डॉक्टर के पास गया तो उनका दो हजार डॉलर है वो आपको चुकाने पड़ेंगे, तो उसके लिए वो तैयार हो गया। डॉक्टर को भी कितनी फीस देनी है तो भी तैयार हो जाएगा, पाँच दस रुपये की पुस्तक ले, लेनी है तो उस पर वो तैयार नहीं होते हैं। तो धन तो उनका कहीं ना कहीं खर्च होता ही है, पर मूर्ख इतने हैं कि वो अपना ही जो शक्ति है उसका सदुपयोग ना करके और ज्यादा दुरुपयोग करे। एक तो धन कमाने में उन्होंने समय बिगाड़ा और फिर धन आया तब उस धन को भी बिगाड़ रहे हैं, तो डबल नुकसान अपना कर रहे हैं। तो प्रभुपाद जी कहते हैं कि यही तो है प्रॉब्लम कि भारतीय लोग भी हैं शास्त्रों को पढ़ने के लिए और शास्त्रों को के लिए मतलब धर्म के लिए धन नहीं खर्च कर रहे हैं, भौतिक वस्तुओं के लिए तो बहुत धन खर्च करते हैं। और प्रकृति के नियम इसीलिए ऐसे ही बनाए गए हैं कि प्रकृति के नियम ऐसे हैं कि अगर आपके पास अधिक धन है, प्रकृति के नियम के अनुसार हमें वो ऐसा है कि व्यक्ति को जितना आवश्यक है भरण पोषण के लिए इतना ही इकट्ठा करना चाहिए, अगर ज्यादा वो इकट्ठा करता है तो उसको प्रकृति के द्वारा दंड दिया जाएगा। तो उसी प्रकार से हम सबको भी दंड प्राप्त होता है। और प्रभुपाद इसीलिए बताया कि एक और एक वस्तु बताते हैं यहाँ पर पूरा कि जैसे सागर है उसका पानी भगवान ने खारा इसीलिए बनाया ताकि हम लोग है उसको पूरा खराब ना कर दे, कम से कम इतना पानी वापस बारिश में हमें ताजा मिलता है, तो भगवान ने इसीलिए खारा पानी का सागर बनाया है। पर्यावरणवादी है वो फिर भी फेल होते हैं, पर्यावरणवादी है वो जहाँ मतलब पृथ्वी को बचाना चाहते हैं, फिर भी पृथ्वी हम देखते हैं कि मतलब हमारे पुराणों में आता है कि कई बार जब असुरों का साम्राज्य बढ़ता है तो पृथ्वी दुखी हो जाती है और ब्रह्मा जी के पास जाती है। और वर्तमान में भी यही स्थिति है कि पृथ्वी की स्थिति पूरी जो है बिगड़ी हुई है। हालांकि लोग इकट्ठा होकर डिस्कशन करते हैं कि हमें पर्यावरण को बचाना है, ग्रीन हाउसेस इफेक्ट बढ़ रही है, और मतलब क्या करें, फिर भी कोई तैयार नहीं वास्तव में कि हम वो तैयार है कि चलो हम अब से सादा जीवन अपनाएंगे। तो भगवान की योजना को नहीं स्वीकारते हैं तो फिर भगवान के द्वारा जो सिस्टम बनाई गई है, मतलब भगवान को नहीं स्वीकार करते तो भगवान की सिस्टम को भी नहीं स्वीकार करेंगे। और फिर है प्रभुपाद जी यहाँ आगे चर्चा करते हैं। ये किसी का प्रश्न भी था, एक भक्त ने प्रश्न भेजा था। वेदांत सूत्र में आनंदमय अभ्यासात भगवान की स्थिति के बारे में वर्णन किया गया है कि भगवान है आनंदमय है।
आनंदमय अभ्यासात। अभ्यासात का अर्थ है कि शास्त्रों में बताया गया है, उपनिषदों इत्यादि में आनंदमय भगवान को इसी प्रकार से बताया गया है। तो जो अद्वैतवादी है, निराकारवादी है, वो उनका विचार क्या है कि अंत में सब कुछ एक हो जाता है और उनको ये आनंद शब्द से काफी, हाँ,
ये अपने के लिए है ना?
उनको ये आनंद शब्द से काफी समझाना उनके लिए कठिन हो जाता है, क्योंकि उनके लिए तो सब कुछ ब्रह्म सत्य जगत मिथ्या, ब्रह्म ही सत्य है, जगत मिथ्या है। और प्रभुपाद जी कहते हैं कि varieties is the mother of enjoyment. आनंद का अर्थ है वैरायटीज, तो भगवान इसीलिए सब वैरायटीज बनाई हैं। तो वैरायटी से भौतिक जगत में नहीं है, आध्यात्मिक जगत में वैरायटी और अधिक है। तो वहाँ भगवान अपने भक्तों के साथ नित्य आनंद में रहते हैं और हम सब है इस संसार में है स्वामी बनकर आनंद को भोगना चाहते हैं। तो निषेध जो है वो समाधान नहीं है कि सब कुछ बंद करके बस पत्थर बन जाओ, ध्यान करो, ब्रह्म में एक हो जाओ। और भोग भी समाधान नहीं, मतलब आनंद को ठुकराना भी समाधान नहीं है और इस संसार में भोग करना भी समाधान नहीं है। समाधान है भगवान को आनंद प्रदान करने की क्रियाएं करना, यानी कि हमारी सब क्रियाएं है भगवान के लिए, भगवान के आनंद के लिए प्रयोग की जाए तभी हम भी आनंदित होंगे। तो ये सीक्रेट है। तो भौतिकवादियों का जो विचार है भोग, वो समाधान नहीं है। निराकारवादियों का समा मतलब विचार है निषेध, वो भी समाधान नहीं है। समाधान है भगवान जो आनंदमय है उनको आनंद प्रदान करना, मतलब उनके आनंद के लिए कार्य करना। तो इसीलिए हमें ब्रह्म जिज्ञासा करनी चाहिए। प्रभुपाद कहते हैं कि इसलिए मनुष्य जीवन इसीलिए मिला है कि व्यक्ति ब्रह्म जिज्ञासा करे और जानने का प्रयास करे। तो जो निम्न योनियों का जो जहाँ जीवन है, प्रभुपाद आगे मतलब लिखते हैं, तो वहां पर है तो आ, जो व्यक्ति को वहां पर कोई विचार नहीं होता है कि आध्यात्मिक जो है आ, आ, मतलब उनमें कोई क्षमताएं नहीं होती हैं, जो निम्न प्राणी है इत्यादि उसमें तो कोई क्षमता नहीं होती है। और वहां पर और मनुष्य जीवन में भी आध्यात्मिक, आधिभौतिक और आधिदैविक क्लेश सबको भोगना होता है। तो उनका जीवन तो इसी प्रकार से दुख में बीत जाता है। मनुष्य के पास संभावना है कि वास्तविक आनंद के बारे में जान सकते हैं, दुखों से मुक्त हो सकता है। तो दुखों से मुक्त होने का जो प्रयास है, जब तक हम करते रहते हैं तब तक तो दुख से मुक्त नहीं होते हैं और हमारी कठिनाई बढ़ती जाती है। पर दुखों से मुक्त होने का प्रयास हम छोड़कर आध्यात्मिक कार्यों में लग जाते हैं तो वास्तव में दुखों से मुक्त हो पाते हैं। तो इसलिए ज्यादा प्लान नहीं संसार में बनाना है कि कैसे हम दुखों से मुक्त हो जाएं, क्योंकि जितने प्लान हम ज्यादा बना रहे भगवान को भूल कर, वो सब प्लान है आज नहीं तो कल हमारे दुख और बढ़ाने वाले हैं। तो इसलिए भगवत गीता है हमें व्यवहारिक समाधान है प्रदान करता है कि कैसे व्यक्ति है इस आनंद को प्राप्त कर सकता है।
और फिर प्रभुपाद जी कहते हैं कि दुख का जो मूल कारण है वो miss use of a free will. हम आ, हम हमने हमारी जो जो इच्छा थी उसको दुरुपयोग किया। प्रभुपाद यहाँ लिखते हैं, मानव जाति के दुख का कारण उस विवेक विवेक विवेचक शक्ति या थोड़ी सी स्वाधीनता का दुरुपयोग है जो व्यष्टिक जीवात्मा को दी गई है। तो जो हमें स्वतंत्रता भगवान ने दी उसी का दुरुपयोग करने से हमारे दुखों का मतलब शुरुआत हुआ, क्योंकि हम पराशक्ति है भगवान की और भगवान की लीलाओं में सहभागी हम हो सकते हैं, उसको भूल कर हम अपराशक्ति में आ गए हैं। अभी उनके नियंत्रण में है। अपराशक्ति में क्या होता है, कर्म का सिद्धांत के अनुसार हमें कर्म का फल मिलता रहता है। तो जीव जो है भगवान का अंश है, वो पराशक्ति है और हम अभी अपराशक्ति में आ गए हैं। हालाँकि हमें भगवान की लीलाओं में भाग लेना चाहे, पर हम अपने ही संसार में लीलाओं को करने में, मतलब इस संसार में आनंद प्रमोद करने में लगे हुए हैं। तो इसीलिए हमारा कर्म का चक्र है वो चलता रहता है और दुख हमें मिलते रहते हैं। तो अद्वैतवादी अद्वैतवादियों की ये धारणा है कि जीव ही ईश्वर है और इनकी ये धारणा है वो भ्रांत धारणा है और भगवान इसका खंडन तो गीता में भी कर दिए हैं, मत्ता परतरम किंचित अस्ति धनंजय, कि मेरे से बढ़कर कोई नहीं है। तो भगवान ने यहाँ भेद किया है कि मेरे से बढ़कर, अगर जीव और ईश्वर दोनों एक ही है तो, तो फिर ऐसा कहने की कोई जरूरत नहीं है कि बढ़कर कंपैरिजन तो तभी आती है जब दो है, तो जीव भी है ईश्वर भी है। तो इसलिए भगवान ने यहाँ स्पष्ट किया है कि, और फिर भगवान ये भी कहते हैं कि ये पूरा संसार है वो तीनों गुणों से बना हुआ है, पर वो तीन गुण है भगवान को स्पर्श नहीं करते हैं। तो अंश जो है उसको भगवान की सेवा करनी चाहे, जैसे एक नागरिक होता है, मतलब कोई भी सिटीजन है, तो पुलिस है वो उसको हेल्प करती है। पुलिस का काम नागरिक को दंड नहीं देना, जो नियम का पालन करता है उसको पुलिस मदद करती है, पर जैसे ही नियम का भंग करते हैं उनको कारागार में डाल दिया जाता है। फिर तो सरकार भी होती है और कारागृह भी होता है, तो बहुत ही संसार एक कारागृह है जिसमें आ, हम सब है फंसे हुए हैं। पर जो मुक्तात्मा है, जो नियमों का पालन करते हैं, हम सब जैसे आप अपने घर में बैठे हैं, आप सब वडोदरा की सेंट्रल जेल में नहीं बैठे हैं, इसलिए आपके पास बहुत सारी स्वतंत्रता है, आप अपने हिसाब से खा पी सकते हैं, सो सकते हैं, जो भी करना है। पर अगर आप जेल में हैं तो उसका शेड्यूल है, उसके अनुसार ही आपको चलना पड़ेगा। तो ये संसार ही पूरा एक जेल है जिसमें सिस्टम जो बनाए हैं दुख भोगने के जो कारण है, तो दुख भी भोगने पड़ते हैं और हर प्रकार की समस्याएँ और फिर शरीर भी बदलने पड़ते हैं। तो निराकारवादियों का प्रभुपाद है इस चैप्टर में कई जगह पर खंडन करते हैं। तो मानवता के दुख की तुलना भगवान की लीलाओं से नहीं कर सकते। प्रभुपाद फिर आगे कहते हैं कि भगवान की लीलाएँ और मानवता, भगवान की लीलाएँ हैं और भगवान की लीलाएँ और मनुष्य हम जो कार्य करते हैं इनकी तुलना नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर है।
क्योंकि भगवान की जो लीला है वो आध्यात्मिक है और हमारी जो भौतिक क्रियाकलाप है भौतिक है, तो उसकी कोई तो, तुलना नहीं हो सकती है। तो भक्त ऐसी तुलना नहीं करता है, पर अभक्त है, यहाँ पर वर्णन है। देखिए, उनकी लीलाओं में हमें सहभागी होकर आनंद भोगना है, नहीं कि स्वयं ईश्वर अपने आप को मानकर लीला हम विचार करें कि हम ऐसी लीलाएँ कर सकते हैं। फिर अंत में बताया गया कि दिव्य ज्ञान जो है भक्तिमय सेवा के द्वारा ही प्राप्त होता है। तेषां सततयुक्तानां भजतां प्रीतिपूर्वकम ददामि बुद्धि योगम तम एन मामुपयांति ते। तो ऐसा ज्ञान प्राप्त हमें होगा जब हम भक्ति योग में लग जाएँगे, तब हमारा ये संघर्ष, सुख प्राप्त करना एक बहुत बड़ा संघर्ष हो गया है और वो संघर्ष बना रहेगा जब तक भौतिक सुख प्राप्त करने का प्रयास करेंगे। पर ये संघर्ष हम छोड़कर भगवान की भक्ति में लग जाएँगे तो फिर संघर्ष नहीं रहेगा, संघर्ष के बिना ही सुख प्राप्त हो जाएगा। तो संघर्ष तब तक करता, करता रहना पड़ता है जब तक हम भौतिक सुख चाहते हैं। भौतिक सुख नहीं चाहते तो कोई संघर्ष नहीं रहेगा, क्योंकि आध्यात्मिक सुख, आध्यात्मिक जो सुख है उसमें ऐसा कोई संघर्ष नहीं है, वास्तव में आनंद है। और भक्ति का मार्ग है शुरुआत से ही आनंददायक है, सुखद है। सुसुखम कर्तुम अव्ययम, तो गीता में भगवान कहते हैं ये सुख, सुख सुसुखम मार्ग है, वहां पर कोई कष्ट नहीं है। तो ये इस प्रकार से तीसरा जो दूसरा चैप्टर है उसमें काफी सारे जो बात है प्रभुपाद उसी पर धन के ऊपर ही फोकस किया, कैसे धन प्राप्त करना, उसको संभालना और बाद में भी उसका व्यय, व्यय करना, सब में कई प्रकार के दुख जुड़े हुए हैं। तो व्यक्ति को भौतिक सुख के पीछे दौड़ जो उसकी है उसको छोड़ करके आध्यात्मिक कार्यों में मन लगाना चाहे तो उसके सुख की प्राप्ति उसको जल्दी हो जाएगी। अब हम चाहते हैं कि इस प्रकार से मैं सुखी बन जाऊँ, आप सुखी बन जाए, सब सुखी बन जाए। तो जब इस प्रकार से होता है तो समाज में जब सब लोग सुखी हैं तो वो समाज है शांति वाला होता है। तो तीसरा चैप्टर है शांतिमय समाज की ओर। हम सब चाहते हैं ना कि सिर्फ ऐसा नहीं कि मेरे घर पर ही सब शांति हो, अड़ोस पड़ोस में शांति हो, मेरी सोसाइटी में शांति हो, मेरे सिटी में शांति हो, मेरे देश में शांति हो, मेरे विश्व में शांति हो। हम सब जगह शांति चाहते हैं। हाँ, इसलिए मंत्र में भी गाते हैं ओम शांति शांति शांति। तो ये शांति है वो प्राप्त कैसे होगी? तो शुरुआत होती है यहाँ चैप्टर नंबर तीन में। प्रभुपाद जी तेरहवें अध्याय का श्लोक लेते हैं। इदम शरीरम कौन्तेय क्षेत्रम इति अभिधीयते एतद्यो वेति तम प्राहु क्षेत्रज्ञ इति तद्विदः। तो यहाँ पर भगवान है क्षेत्र और क्षेत्रज्ञ, ये दोनों शब्दों से इस चैप्टर की शुरुआत करते हैं। ये शब्द आसान है, खेत होता है और खेत क्या रखेवाल रखवाली करना होता है, खेडूत होता है, किसान होता है। तो जो क्षेत्र है मतलब खेत है, और फिर किसान है जो उसमें बीज डालता है, उसका ध्यान रखता है, उसको पता है कि मेरा जो खेत है उसमें कौन सा बीज है, कहाँ पर डाला हुआ है, कितना कब पानी देना है, सब वस्तु पता होती है। तो उसी प्रकार से ये शरीर है, वो क्षेत्र है, और उसको जानने वाला शरीर का स्वामी यानी कि आत्मा, वो क्षेत्रज्ञ है। भगवान को भी क्षेत्रज्ञ कहा गया है, क्योंकि भगवान सिर्फ एक शरीर को नहीं, अपने शरीर को नहीं, भगवान हम सबके शरीर को जाने जानते हैं। तो मुख्य जो क्षेत्रज्ञ है वो भगवान है, परमात्मा है, और सेकेंडरी जो एक शरीर में जो है वो आत्मा है। तो इसी से प्रभुपाद है शुरुआत करते हैं कि शरीर है भगवान के द्वारा हमें भेंट दी गई है। प्रभुपाद क्या कहते हैं कि this body is a gift for us. यहाँ पर देखिए, इस भौतिक जगत में भौतिक प्रकृति माता हमें शरीर प्रदान करती है, परम भगवान। तो ये जो शरीर हमें प्रदान किया गया है वो भगवान की एक बड़ी भेंट है। और कभी भी जो भौतिक संसार में आ, अब भगवान उस जड़ शरीर में आत्मा का गर्भधान करते हैं। आजकल तो ऐसा मिथ्या सिद्धांत है कि केवल मानव में ही आत्मा है, दूसरे प्राणी में नहीं। इस जो ईसाई लोग हैं, ऐसी उनकी कई मान्यता है जो मानते हैं। तो हम सब हैं, उनको शरीर मिला है, और भगवान ने जब हमें शरीर दिया है तो कुछ उन्होंने निर्देश भी दिए, और वो निर्देश है, अब प्रभुपाद वो काफी उदाहरण है, मैं इस उदाहरण की पर ज्यादा नहीं जाऊंगा। वो जो उदाहरण की, क्या मैं हाथ हूँ, क्या मैं सिर हूँ, क्या मैं शरीर हूँ, क्या मैं कुर्ता हूँ, ये माइक हूँ, तो हम कहेंगे ये सब मैं नहीं हूँ, मैं शरीर, ये शरीर मेरा है, यानी कि मैं शरीर नहीं हूँ, मैं शरीर से भिन्न हूँ। प्रभुपाद जी प्रसिद्ध उदाहरण देते हैं कि मैं शरीर नहीं हूँ, मैं आत्मा हूँ। और अमेरिकन, स्वीडिश, अमे जो भी हिंदू, ये सब पहचान शरीर की है। तो इस उदाहरण बहुत सरल है, किसी को भी समझाना है कि हम शरीर नहीं आत्मा के लिए। तो आ, शरीर जो है वो भौतिक संसार में हमें भौतिक प्रकृति के द्वारा दिया गया है। हम्म और कृष्ण है वो कहते, भगवान स्वयं कहते हैं कि अहम बीज प्रदापता। शुरुआत में प्रभुपाद यहाँ पर यहाँ पर शुरुआत में बताया, भगवान कहते हैं कि अहम बीज प्रद पिता सर्वयोनिषु कौन्तेय मूर्ति संभवन्ति यः तासम ब्रह्म मोहत योनि अहम बीज प्रद पिता। भगवान कहते हैं कि मैं बीज प्रदान करने वाला पिता हूँ, और चौरासी लाख योनि सबके लिए। और फिर हमने ये समझा कि हम कैसे शरीर नहीं है, पर शरीर है वो कार्य करने का क्षेत्र है। शरीर के माध्यम से हम कार्य करते हैं, उसके बिना तो कुछ कार्य नहीं हो सकता है। तो कुत्ता का शरीर मिलता है तो व्यक्ति कुत्ते की तरह कार्य करता है, बिल्ली का शरीर मिला उसको बिल्ली की तरह। मानव का कार्य, मानव का शरीर जिसको मिला है वही मानव की तरह कार्य नहीं करता है, बाकी सब प्राणी उनके शरीर के अनुसार कार्य करते हैं। मानव का शरीर मिला है उसमें बुद्धि भगवान ने दी है कि वो आध्यात्मिक जिज्ञासा करे, मनुष्य की भांति नियमों से जीवन जिए, मनुस्मृति इत्यादि शास्त्रों में बताया गया है।
पर मनुष्य को स्वतंत्रता भी दी है तो उसका दुरुपयोग करता है, वो मानव है। इसलिए हम मनुष्य को कहते हैं कि, कि ये आदमी है, वो गधा है। गधे को नहीं कहते कि आदमी है, या एक गधे को नहीं कहते तुम सुअर हो, या सुअर को नहीं कहते कि तुम गधे हो, क्योंकि वो अपने अपने स्वभाव के अनुसार कार्य करते हैं। मानव है वो ही एक ऐसा प्राणी है कि जो अपने स्वभाव से विपरीत भी कार्य करता है। तो भगवान ने ये शरीर हमें दिया है। भिन्न भिन्न प्रकार के शरीर है संसार में, एनिमल्स, प्लांट्स, ह्यूमंस। तो देहात्म बुद्धि सब में है, मनुष्य में और सभी प्राणियों में देहात्म बुद्धि है। और मुक्ति के लिए इसलिए क्या ये देहात्म बुद्धि को दूर करने के लिए आप देखिए शास्त्रों में पता है कि जब तक हमें जीवन मिला है तब तक देहात्म बुद्धि रहती है। और इस देहात्म बुद्धि को दूर करने के लिए जन्मना जायते शूद्र, कि हम सब जन्म से क्या होते हैं, हम शूद्र जैसी हमारी स्थिति होती है। और इस शूद्र की स्थिति से हमें ब्राह्मण बनाने के लिए अलग अलग प्रकार के संस्कार, गर्भाधान संस्कार से लेकर सीमंतोन्नयन संस्कार, नामकरण संस्कार, उपनयन संस्कार, विवाह संस्कार, अंतिम संस्कार, सब प्रकार की शुद्धिकरण की क्रियाएं हैं, जिससे जो जीव जो शूद्र अवस्था में है, जहां पर वो अपने आप को ही शरीर मानता है, वहां से ब्राह्मण अवस्था में वो आए, जहां पर वो समझता है कि मैं शरीर नहीं आत्मा हूँ। तो हर जीव को शूद्र अवस्था से ब्राह्मण अवस्था में लाना होता है, यही मनुष्य जीवन का लक्ष्य है। तो आ, चार जो मूल फिर प्रभुपाद कहते हैं, इसीलिए मनुष्य जीवन मतलब ब्राह्मण बनना, पहले तो मनुष्य बनना है। मनुष्य बनना मतलब चार नियमों का पालन करना है, यही भी प्रथा है। और फिर प्रभुपाद चार नियमों के बारे में काफी विस्तार से बताए हैं और शुद्धिकरण की प्रक्रिया के बारे में भी पता है। और फिर ब्राह्मण के लक्षण बताते हैं कि ब्राह्मण के लक्षण मतलब सत्यवादी, शुद्ध, सहनशील, सरल, ज्ञानवान और भगवान में श्रद्धा रखने वाला, यानी कि आस्तिक, और मन और इंद्रियों के ऊपर संयम। ये बहुत बड़ी चीज है। इतने सारे गुण आप देखें, हाँ, कठिन है लोगों के लिए। मन और इंद्रियों के ऊपर संयम यही बहुत बहुत बड़ी कठिन बात है। फिर सत्यवादी बन होना, शुद्ध होना, सहनशील होना, सरल होना, ज्ञानवान होना, तो दो चार शब्द है पर वो जीवन भर अगर अभ्यास करे तब जाकर ये आत्मसात हो सकता है। आ, प्रशिक्षण चाहे गुरु के पास जाकर इसको सीखना है, भक्तों के साथ रहकर ये सबका प्रशिक्षण होगा तब ये हम आत्मसात करेंगे। पुस्तक पढ़ने का उद्देश्य भी है कि इन सब ज्ञान को हम आत्मसात बारंबार सुनकर उसको अपने जीवन में कैसे प्रैक्टिस में लाए इसको। सत्यवादी, क्या मैं हमेशा सत्य ही बोलता हूँ, सत्य आचरण करता हूँ? नहीं, तो कैसे उसको मैं सुधारूं? क्या मैं शुद्ध रहता हूँ, अशुद्ध अवस्था में रहता हूँ? बाह्य शुद्धता, आंतरिक शुद्धता दोनों आवश्यक है। सहनशीलता, सरलता, ज्ञान, तो ये सब वस्तुएं हैं। पुस्तक पढ़ने का उद्देश्य यही है कि हम उसको आत्मसात करें। तो ये सब वस्तुएं हैं, हमें हर व्यक्ति को ब्राह्मण बनना है। ब्राह्मण के लिए प्रभुपाद कहते हैं कि हम हमने ये सोसाइटी बनाई लोगों को ब्राह्मण बनाने के लिए। शूद्र तो है ही, पहले से लोग है शूद्र है, हाँ, और बाकी ब्राह्मण होंगे तो क्षत्रिय भी बनेंगे, वैश्य भी बनेंगे, और शूद्र भी अपने कार्य शूद्र के अनुसार करेंगे। तो चार वर्ण और आश्रम की व्यवस्था, इसीलिए विचार सभी वेदों में, वेद आप ले लीजिए, मतलब आप पुरुष में भी विचार है, उपनिषदों में भी है, पुराणों में भी है, रामायण महाभारत, ऐसा कोई ग्रंथ नहीं कि जहाँ पर ये चार वर्ण और आश्रम की व्यवस्था नहीं बताई गई है। बल्कि आप देखिए आध्यात्मिक जगत में भी तो भिन्न भिन्न लोग हैं और भिन्न भिन्न सेवाओं में लगे हैं, उनके स्वभाव जो भी भगवान ने उनको लगाया है। तो ऐसी व्यवस्था शाश्वत रूप से इस भौतिक संसार में वर्णाश्रम की व्यवस्था भौतिक गुणों के अनुसार होती है, पर आध्यात्मिक जगत में भी भगवान की लीलाओं में भिन्न भिन्न भक्त हैं, भिन्न भिन्न सेवाओं में लगे हुए हैं। हालाँकि वहाँ कोई गुणों का स्वभाव नहीं है, पर क्योंकि सब एक प्रकार से लोग होंगे तो वैरायटी नहीं रहेगी, इसलिए भगवान ने पूरी सिस्टम बनाई है। तो उसी सिस्टम का प्रतिकृति यानी कि कॉपी यहाँ पर है। तो वो व्यवस्था है, स्वाभाविक है, कृत्रिम नहीं है, तीन गुणों के आधार पर बनाई गई है। और भगवान की सेवा जो है चातुर्वर्ण्य मया सिस्टम गुण कर्म विभाग गुण के अनुसार बनाई गई। और इसका उद्देश्य है माम च यो यो अव्यभिचारेण भक्ति योगेन सेवते स गुणान समतीतेतान ब्रह्म भूयाय कल्पते, कि अव्यभिचारी भक्ति योग से भगवान की सेवा की जाए, इसके लिए पूरी व्यवस्था बनाई गई है। और ऐसी स्थिति, अगर ऐसी भक्ति में कोई लगता है तो उसको जो प्राप्त होता है उसको कहते हैं ब्राह्मी स्थिति। ब्राह्मी स्थिति मतलब जिसको आत्म साक्षात्कार हो चुका है, इसको हम स्थित प्रज्ञा भी कह सकते हैं, ब्राह्मी स्थिति भी कहते कह सकते हैं, गुणातीत भी कह सकते हैं, जिसका वर्णन गीता में हर अध्याय में प्रायः किया गया है। तो शून्य होने की स्थिति नहीं है, शून्य ब्राह्मी स्थिति या स्थित प्रज्ञ होना या गुणातीत हो जाना, ऐसा नहीं कि शून्य हो जाना। प्रभुपाद काफी इसके पर मतलब आर्ग्यूमेंट रखते हैं कि शून्य नहीं हो जाना है, भगवान की सेवा करना है। तो बीमार है तो क्या करना है, ट्रीटमेंट लेना है, नहीं कि व्यक्ति को मार देना है। एक तो है कि व्यक्ति को मार दो, बीमारी नहीं रहेगी, हाँ, और दूसरा है ट्रीटमेंट करो, ठीक हो जाओ और तंदुरुस्त जीवन जियो। तो भक्ति करना मतलब बीमारी को ठीक करके तंदुरुस्त जीवन जीना है, और निराकारवाद मतलब पेशेंट को ही मार देना है, नहीं न रहेगा बांस, न, न बजेगी बांसुरी। तो उस प्रकार से प्रॉब्लम खत्म, तो प्रॉब्लम खत्म नहीं होते हैं, सबको मार देना प्रॉब्लम की का समाधान नहीं है। अगर ऐसा ही होता तो आ कुछ लोगों ने ऐसा विचार किया, और कई ऐसे बड़े राजनेता हैं असुर कि जिन्होंने ऐसे कई लोगों को, लाखों करोड़ों लोगों को भी, लाखों लोगों को कम से कम तो मारा। कई स्टालिन है, मुसोलिनी या हिटलर इत्यादि बहुत सारे असुर हैं। तो सच्चिदानंद अवस्था प्राप्त करना वो जीव, जीवन का लक्ष्य है। फिर प्रभुपाद उदाहरण देते हैं, समुद्र है और, और फिर उसकी बूंद है, समुद्र और उसकी बूंद में दोनों में सेम गुण होते हैं। तो इसी प्रकार से जीव है और आत्मा है, जीव भगवान और आत्मा है। फिर प्रभुपाद कहते हैं कि इसलिए आत्मा आत्महत्या भी अपराध, आधुनिक कानून में भी आत्महत्या को अपराध माना जाता है। तो चार वर्ण, चार शरीर के चार अंग है, उसका चर्चा प्रभुपाद ने यहाँ किए हैं। और फिर कोऑपरेशन, जैसे हमारे शरीर में हाथ पैर सिर सबका कोऑपरेशन जरूरी है ना, आप कहते हैं कि मुझे कहीं जाना है, आप मन में इच्छा है, पैर कहें कि नहीं मैं तो नहीं चलूँगा, हाँ, तो कोऑपरेट नहीं करेंगे तो कैसे शरीर का काम चलेगा। तो कोऑपरेशन जरूरी है, परस्पर सहयोग से ही हम आगे बढ़ सकते हैं वर्तमान में। इसलिए आप देखिए वर्तमान में आजकल जैसे भारत में अभी आंदोलन चल रहा है, हाँ, पूंजीपति और मजदूर वर्ग, खेडूत है वो मजदूर वर्ग है, और पूंजीपति मतलब उद्योगपति, तो कैपिटलिस्ट और लेबर, ये दोनों क्लास के बीच में हमेशा संघर्ष चलता रहता है। क्यों? दोनों असंतुष्ट हैं। तो ये कारण क्यों है? क्यों? क्योंकि वो दोनों एक दूसरे को एक्सप्लॉइट करना चाहते हैं। हाँ, पूंजीपति है वो ज्यादा पैसा बनाना चाहता है, मजदूर काम नहीं करके भी पैसा चाहता है, मतलब बहुत जटिल समस्या है। इसका उपाय अब ज्यादातर जो सरकार है उसके पास नहीं है। लोग ट्राई करते रहते हैं पर संघर्ष सब जगह चल रहा है, भारत हो या अमेरिका हो, हर जगह पर यही सब जो धनवान और मजदूर वर्ग है उसके बीच में लड़ाई चलती रहे, क्योंकि कोऑपरेशन होगा ही नहीं कृष्ण भावनामृत के बिना, ऐसा सहयोग संभव नहीं है, क्योंकि कोई कॉमन ऑब्जेक्टिव नहीं है कि जिसके लिए दोनों काम करें। तो भगवत गीता समाज के सभी वर्गों की जो आवश्यकता है उसको, उस ज्ञान को प्रदान करती है। कॉमन ऑब्जेक्टिव क्या है? चाहे मजदूर है या धनवान है, हाथ है या पैर है या सिर है, सबका कॉमन ऑब्जेक्टिव है कि शरीर को संतुष्ट करना। ऐसा नहीं कि हाथ कहे कि नहीं मैं स्वयं खाऊंगा और पेट को नहीं खिलाऊंगा, वो स्वयं खा ही नहीं सकता है, पेट को खिलाए बिना वो कभी भी उसको शक्ति प्राप्त नहीं होगी। उसी प्रकार से भगवान को संतुष्ट किए बिना चाहे कैपिटलिस्ट हो या लेबर क्लास हो, दोनों असंतुष्ट रहेंगे। दोनों गरीब हैं तो भी दुखी होगा, धनवान है वो भी दुखी होगा, जब तक वो भगवान की योजना में भाग नहीं लेता है। तो मानव समाज है उसमें भगवान ने व्यवस्था की है, भगवान स्वयं अवतार लेते हैं, पर भगवान वर्ण में मतलब स्वयं कई बार है मत्स्य अवतार इत्यादि यहाँ पर वर्णन है। माम तो भगवान है स्वयं है अवतार लेते हैं, पर फिर भी भगवान इसके अंग नहीं है। भगवान चाहे किसी भी योनि में अवतार ले फिर भी भगवान उसके अंग नहीं है, मैं उनसे परे हूँ। भगवान कर्म करते हैं फिर भी न मे कर्मणि लिम्पति न मे कर्म फले स्पृहा, मुझे कर्म है बाध्य नहीं करते हैं। तो मानव समाज है वो निजी हित का विचार करता है, कुत्ते बिल्लियों का समाज है, प्रकृति पर प्रभुत्व जताना चाहता है, वर्तमान की ये स्थिति है। तो भगवान है परम नियंता है, ये हम भूल चुके हैं, और इसलिए भगवान यहाँ पर कहते हैं कि मन मना भवमत भक्तो मद्याजी माम नमस्कुरु। भगवान स्वयं यहाँ कहें कि कृष्ण भावना प्रीत होना है तो मेरे में मन लगाओ। हाँ, भगवान माम शब्द का प्रयोग कर रहे मेरे में, भगवान किसी निराकार ब्रह्म की बात नहीं कर रहे हैं, भगवान स्वयं अपनी ही बात कर रहे हैं। ब्राह्मणों की आवश्यकता इसीलिए है कि जो इस ज्ञान को सबको वितरित करे। तो प्रभुपाद जी कहते हैं भगवान कभी भी प्रभावित नहीं होते, वो आते ही संसार में सिखाने के लिए। तो आधुनिक समाज को बुद्धिजीवियों या ब्राह्मणों की अति आवश्यकता है। वर्तमान के जो नकली जो बुद्धिजीवी है, बहुत सारे पत्रकार और बहुत सारे टीवी पर एंकर जो बोलने वाले लोग हैं, उसको भी लोग बुद्धिजीवी या इंटेलिजेंट क्लास कहते हैं। पर ऐसे बुद्धिजीवियों को बेसिक नॉलेज भी नहीं है कि क्या खाना है, क्या पीना है, कैसे सोना है, मतलब मनुष्य ही नहीं पहले तो है तो बुद्धिजीवी तो बाद में होंगे, पहले मनुष्य बनो फिर बुद्धिजीवी बनो। तो पहले मनुष्य बनना है फिर ब्राह्मण बनना है। तो कम से कम ह्यूमन सोसाइटी में जो कम से कम मनुष्य बन चुके हैं उनको ब्राह्मण बनाने का जो कार्य है, प्रभुपाद यहाँ पर अपना मिशन भी बताते हैं। प्रभुपाद की जब पुस्तक पढ़ते हैं तो उसमें हमें कई स्टेटमेंट मिलते हैं जो अलग अलग वस्तुएँ बताते हैं, तो एनालाइज करेंगे तो ये मिशन स्टेटमेंट उसको कहते हैं कि जिसमें प्रभुपाद अपना मिशन बताते हैं कि हमारी सोसाइटी का उद्देश्य है कि पूरे विश्व में तो ब्राह्मणों की अति आवश्यकता जो सच्चे आध्यात्मिक ज्ञान को सारे विश्व में प्रचारित करे, यह एक ऐसे समाज की अनिवार्यता आवश्यकता है जो केवल प्रकृति का शोषण करने के लिए घोर परिश्रम कर रहा है। यदि लोग इस कृष्ण भावना आंदोलन को वैज्ञानिक और दार्शनिक दृष्टि से अपने श्रेष्ठ ज्ञान और विवेक से समझने का प्रयास करे और सहयोग करे तो पूरे विश्व में शांति स्थापित हो सकती है। तो प्रभुपाद जी यहाँ पर पूरे विश्व, आजकल लोग है विश्व शांति की बातें करते हैं दो चार साल तो उनको नोबेल पुरस्कार मिल जाता है और विश्व शांति तो होती नहीं है। जैसे किसको मिला था नोबेल पुरस्कार, जिसने सबसे ज्यादा बम फेंके थे अफगानिस्तान और इसके ऊपर जॉर्ज बुश को। हाँ, युद्ध शुरू शुरू करते हैं फिर युद्ध स्वयं बंद भी करते हैं और उसको नोबेल पुरस्कार मिल जाता है। हकीकत में प्रभुपाद जी को, प्रभुपाद जी पुरस्कार से परे हैं। हाँ, भौतिकवादी लोग उनको पुरस्कार दे उसका कोई मतलब नहीं है, वो उनको समझेंगे नहीं, भी नहीं, पर हम जानते हैं कि वो कितना महत्वपूर्ण कार्य है उनका। तो इसलिए प्रभुपाद जी कहते हैं कि सबसे पहले शुरुआत होती है हरे कृष्ण मंत्र, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। इस मंत्र का जप करे, चार नियमों का पालन करे और इस प्रकार से मानव समाज में जो वर्ग है उसमें शांति होगी, नहीं कि कोई आधुनिक योजना के द्वारा। तो इस प्रकार से तीन चैप्टर, इस चैप्टर में विशेष रूप से प्रभुपाद जी जो डिस्कशन की उसको मैं वापस एक बार दोहरा देता हूँ। इस चैप्टर नंबर तीन में प्रभुपाद जी क्षेत्र और क्षेत्रज्ञ की शुरुआत की और फिर काफी आधा से ज्यादा चैप्टर है वो चार वर्ण और आश्रम की जो व्यवस्था है और किस किस प्रकार से उन्हें कोऑपरेशन से शांति प्राप्त हो सकती है उसके चर्चा प्रभुपाद जी की। तो शांति समाज सोसाइटी की बात है। सोसाइटी यानी कि हम आप अलग अलग विचारधारा वाले लोग भी आ गए, हिंदू मुस्लिम सब प्रकार के अनेक देशों के लोग आ गए। तो कॉमन जब तक ग्राउंड नहीं होगा, कॉमन ग्राउंड ईश्वर ही हो सकता है। तो ऐसा नहीं कि हिंदुओं में ही सिर्फ लोग हैं ऐसे हैं कि जो हिंदू तो है पर गीता नहीं पढ़ते हैं, मुसलमानों में भी है, बहुत अधिकतर है मुस्लिम। ऐसा नहीं कि कोई सब धर्म को पालन करते हैं, बहुत अधिकतर ईसाई जो लोग बने हुए हैं, क्रिश्चियन बने हैं, तो वो भी आप कई ऐसे मतलब अच्छे जो इस ईसाई स्कॉलर हैं उनका भी कहना है कि भारत में इतने सारे लोग कन्वर्ट हो गए पर अधिकतर लोग कुछ काम के नहीं है, ये कोई कुछ गीता क्या बाइबल है क्या शिक्षा है जीसस की कुछ जानते नहीं है, सिर्फ नाम मात्र के लिए कुछ लाभ के लिए बन गए। उसी प्रकार से मुस्लिम भी है, उसी प्रकार से हिंदू भी है, सबकी मानव समाज में यही स्थिति है, क्योंकि माया सबके लिए काम करती है, आप चाहे हिंदू है मुस्लिम है या क्रिश्चियन है। तो भगवान को शरणागत होना और उनकी जो सिस्टम है उसको जीवन में अपनाना, उस गुणों को अर्जन करना, ये सब आवश्यक वस्तुएं हैं। तो उसको प्रभुपाद जी कहते हैं कि ये कलेक्टिव सोसाइटी में हम चाहते हैं कोई वस्तु तो पहले हमें व्यक्तिगत रूप से चालू करनी पड़ेगी, तब सोसाइटी में होगी। तो शुरुआत चैरिटी बिगिंस एट होम, शुरुआत हमें घर से करनी है। धीरे धीरे आज देखिए बड़ौदा में भी कैसे चार सौ पाँच सौ भक्त हैं, हजारों लोग मंदिर से जुड़े हुए हैं, लाखों लोग दर्शन के लिए भी आते हैं। तो क्रमिक रूप से है इसका विकास होगा और इसी प्रकार से हमारे जीवन में भी इसका विकास होता रहेगा। तो अब आपके कोई प्रश्न है तो उसकी चर्चा हम करते हैं। यहाँ पर हम इसको पहले तो पूरा करते, मतलब जो चैप्टर की जो समरी थी अब हमने वो पूरा कर दिया है। अब आपके जो क्वेश्चन है उसके ऊपर हम चर्चा करते हैं। तो जिनको भी प्रश्न पूछना है माइक ऑन करके अपना प्रश्न पूछ सकते हैं या हैंड रेस करके आप चैट बॉक्स में भी लिख सकते हैं, तो मैं उस प्रश्न का उत्तर दूँगा। एक घंटा मेरे ख्याल से हमारा सेशन हुआ। तीन चैप्टर बाकी है, उसका शेड्यूल भी आपको बताया जाएगा कब वो तीन चैप्टर का भी, आ, क्योंकि उसमें एक चैप्टर है खास करके उसके ऊपर काफी प्रभुपाद है डीप, जो भगवान की शक्ति आकर के एक चैप्टर है, कई महत्वपूर्ण बातें हैं इसमें राधा रानी के ऊपर बताई गई है, तो उसकी चर्चा हम आगे करेंगे। अभी आपके प्रश्न है उसको हम समय देते हैं। हरे कृष्ण।
हाँ गुरु जी हरे कृष्णा।
हाँ बोले।
हाँ सर निराकार और साकार में जो होता है तो क्या मेरा मानना यह है कि सा, बिना साकार के बिना निरा, निराकार के साकार में कैसे जा सकते हैं और बिना साकार के निराकार में कैसे आते हैं?
हम्म। हाँ।
मतलब इस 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 वैष्णव लोग जो होते हैं मोस्टली इनका शिकार होते हैं।
हाँ।
मैं मैं भी मतलब यूपी से बिलोंग करता हूँ।
तो नहीं, मैं आपका प्रश्न समझ गया। तो चाहे इसमें मेरी या आपकी मान्यता की बात नहीं है, हमें चाहे निराकार या साकार या ईश्वर या आत्मा, इन सब शब्दों को भी हमने कहाँ सुना, हम ये शब्द हमने नहीं बनाए हैं।
हम्म,
तो बेसिकली आप भगवत गीता अच्छी है कि एक बार भगवत गीता यथारूप पढ़े, उसमें बारहवां अध्याय है, इसके पर विशेष रूप से चर्चा की गई है शुरुआत के कुछ श्लोकों में, और वैसे दूसरे अध्याय में भी एक शुरुआत का श्लोक नंबर बारह है, उसमें इस विषय की चर्चा की गई है, और भी कई विषयों के पर चर्चा की गई है।
हाँ।
मतलब और, और विस्तार से आपकी कई शंकाओं का समाधान भी हो सकता है, आप व्यक्तिगत रूप से मिलकर भी चर्चा करते हैं, क्योंकि ये विषय है काफी जटिल भी रहता है समझने के लिए, जो जिनको डाउट्स है उनके लिए, बाकी लोगों के लिए तो कठिन नहीं है। तो आ, अच्छा है कि भगवत गीता आप एक बार क्रमिक रूप से पढ़ना शुरू करें, क्योंकि अब मान लीजिए कि आप मैथ्स के क्लास में चले गए और या फिजिक्स के क्लास में चले गए, और अभी मैं कभी फिजिक्स पढ़ा भी ज़्यादा नहीं, और मैं कहूँ E equal to M C square कैसे हो सकता है, ई यहाँ पर ई एक अकेला है और एम सी और ऊपर दो लिखा, लिखा है, ये दोनों समान कैसे हो सकते हैं, आपने बीच में इक्वल कर दिया, मुझे तो नहीं लगता ऐसा होता होगा। भाई फिजिक्स है, आप पहले तो एबीसीडी भी पढ़ो और फिर मैथ्स पढ़ो और फिजिक्स पढ़ो, तब जाकर आपको फिर आइंस्टाइन की थियरी पढ़ो, तो तब जाकर है वो समीकरण जो है, सूत्र है, वो आपको फॉर्मूला है, वो थोड़ा बहुत उसका आइडिया आएगा कि क्या चर्चा चल रही है और क्यों ऐसा है। तो ये मेरे मत या आपके मत या वैष्णव ऐसा मानते हैं और दूसरे दूसरा बात मानते हैं, ऐसी नहीं है। आप स्वयं गीता पढ़िए एक बार और समझने का प्रयास कीजिए, खुले मन से समझने का प्रयास करें। तो आ, फिर और फिर व्यवहार में अगर मैं आपको इसको समझाऊँ तो सिंपल है कि सूर्य है या कोई भी वस्तु जो शक्ति है, सिंपल है कि शक्ति है तो शक्तिमान भी है, शक्तिमान के बिना शक्ति नहीं होती है। जैसे आप रोड पर जा रहे थे, अचानक आपके ऊपर बॉल आकर गिरता है तो तुरंत आप ढूंढेंगे बॉल किसने फेंका। आप ये तो नहीं विचार करेंगे बॉल अपने आप आ गया, शक्ति अपने आप काम कर रही है, हमेशा उसके पीछे कोई ना कोई शक्तिमान होता है। तो जिनको शक्तिमान का ज्ञान नहीं है वो सिर्फ शक्ति को मानते हैं। तो हम ये नहीं कहते कि निराकार नहीं है, शक्ति है हमेशा, पर शक्तिमान भी है। वो शक्तिमान है, वो मुख्य है, और शक्ति और शक्तिमान भिन्न नहीं है और हमेशा विद्यमान होते हैं। कोई ये दो वस्तु है नहीं कि पहले शक्ति पहले या बाद में, क्योंकि यहाँ पर इस संसार में हम पहले या बाद की चर्चा करते हैं, क्योंकि यहाँ पर भूत भविष्य और वर्तमान तीन काल होते हैं। भगवान के लिए भूत भविष्य और वर्तमान काल जैसा वस्तु है नहीं कि पहले नहीं थे, अब थे और बाद में नहीं रहेंगे। वो शाश्वत है। तो ईश्वर जब शाश्वत है तो उनकी शक्तियाँ भी शाश्वत हैं, और जितना जिनको ईश्वर का जितना ज्ञान है उतना वो वर्णन करता है। तो किसी को शक्ति का ज्ञान है तो शक्ति के बारे में कहता है कि यही सब कुछ है, और किसी को अब ईश्वर का ज्ञान है तो कहता है ये सब कुछ है। तो जितना जानता है उतना उसकी चर्चा करता है। जैसे मैंने नरेंद्र मोदी को मिला और सिर्फ मैं ऑफिस में जाकर मिला तो मुझे पता है वो एकदम स्ट्रिक्ट है, भाई बहुत एकदम डिसिप्लिन व्यक्ति है। तो मेरा एक इंप्रेशन बन गया कि भाई ये व्यक्ति ऐसा है। अब आप उसके घर पर जाकर कभी मिलो, अब देखो आप वो कैसे बैठा है, आपके साथ बैठकर चाय भी पिएगा, खाएगा, आम भी खाएगा, <laughs> जो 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 भी सब कुछ करेगा, फिर आपको लगेगा ये तो मेरी तरह ही है। तो मतलब कितना आपका रिलेशन है उतना आप उस वस्तु को जानते हैं। तो ईश्वर के बारे में भी आप जितना गहराई में जाते हैं तो और और आपको साक्षात्कार हो जाता है। तो हम समझते हैं कि जिनको सबसे अधिक साक्षात्कार हुआ है वो पर्सनल ईश्वर को, पर्सनल रिलेशनशिप भी ईश्वर के साथ डेवलप की है और वो ईश्वर को जानते हैं और ये भी जानते हैं कि भाई ईश्वर गाते भी है, नाचते भी है, सब कुछ करते हैं। सिर्फ ईश्वर ऐसा नहीं कि सृष्टि उत्पन्न करते हैं और सबको दंड देते हैं और प्रलय करते हैं। तो उनका क्योंकि ऐसा व्यक्तिगत संबंध उनके साथ है, इसीलिए उनको दोनों पहलू पता है। पर कुछ लोगों को एक ही पहलू पता है, इसलिए वो एक पहलू की ही बात करते हैं। तो आप अच्छा है कि भगवद गीता यथारूप पूर्ण रूप से पढ़ने का एक बार प्रयास करें। ओके, कोई दूसरा प्रश्न?
नहीं सर दूसरा कोई प्रश्न <laughs> नहीं है।
नहीं, आपका नहीं, मैं दूसरे दूसरे लोगों के लेकर रहा हूँ। आपका तो प्रश्न का मैंने उत्तर दे दिया और आप वो समाधान पर काम करने लगे अभी।
हाँ ओके ओके जय श्री कृष्ण। हाँ जय हाँ। हरे कृष्णा।
हरे कृष्ण, बोलिए, दूसरे कोई भक्तों को कोई प्रश्न है तो बताइए।
हाँ किसी का वो प्रश्न था वेदांत सूत्र के ऊपर, एक दो प्रश्न तो मुझे लिख कर भेजे थे कि पर वो व्यक्ति, वो भक्त यहाँ पर है कि नहीं मुझे पता नहीं है।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हाँ बोलिए।
हाँ जी प्रभु जी मैंने भी कुछ प्रश्न भेजे थे मेरा नाम ओम भारद्वाज है।
हाँ हाँ वो आनंदमय अभ्यास और वो थे ना प्रश्न सब।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
ठीक है, प्रश्न वापस रिपीट कीजिए। एक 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 प्रश्न पहले बताइए।
हाँ जी। हाँ जी। एक्चुअली वो तो आपने आंसर कर दिया काफ़ी अच्छे से मेरे को। uh, मुझे एक प्रश्न पूछना था सिक्स चैप्टर में से एक्चुअली तो बट क्या पूछ सकते हैं सिक्स में से भी अभी?
ओके। ओके बोलिए। हाँ कोई कोई प्रॉब्लम नहीं वैसे भी।
क्योंकि वो आज कंप्लीट हो गई है सिक्स चैप्टर हमारे हो चुके हैं ऑलरेडी कंप्लीट तो उसमें एक्चुअली दिया हुआ है कि शंकराचार्य जी भी मानते हैं कि श्री कृष्ण है सर्वोच्च हैं वो नारायण फॉर्म को मानते हैं।
नहीं कोई बात नहीं, ठीक है। हम्म ओके ओके।
उसमें ये दिया हुआ है कि ही शंकराचार्य जी मानते हैं कि नारायण सर्वश्रेष्ठ है सबसे ऊपर हैं और श्री कृष्ण जो है वो देवकी और वसुदेव के पुत्र के रूप में प्रकट हुए हैं।
हम्म हम्म हम्म।
तो वो कृष्ण को देवकी और वसुदेव का पुत्र मानते हैं बट ओरिजिनल नारायण को मानते हैं। तो फिर प्रभु जी जो बात आती है कि शंकराचार्य इज़ इम्पर्सनलिस्ट तो फिर वो क्यों भगवान का नारायण रूप को मानते हैं अगर वो इम्पर्सनलिस्ट है?
हाँ तो हाँ।
तो भगवान नारायण तो फिर भगवान नारायण तो सगुण रूप में है ना, वो इम्पर्सनलिस्ट तो नहीं है।
सुनिए, शंकराचार्य या जो निराकारवादी है या शंकराचार्य के फॉलोअर्स, उनको भगवान और उनके अवतारों के साथ कोई प्रॉब्लम नहीं है।
तो
वो मानते भी भगवान कृष्ण भी अवतरित हुए थे, भगवान राम भी है, भगवान और वो भगवान के रूप भी है, नारायण भी भगवान का रूप है। तो उनका जो तत्वतः जो निष्कर्ष है वो ये है कि अंतिम जो परम सत्य का जो जो स्वरूप है या जो भी एग्जिस्टेंस है वो इम्पर्सनल है और जीव और ईश्वर ऐसा दो भेद नहीं है। जीव वो है जो ईश्वर का वो अंश कि जो अभी माया से आवृत है और वो माया से आवरण हट जाएगा तो उस वो जीव है वो ईश्वर मिल जाएगा, यानी कि दो कोई वस्तु नहीं रहेगी। तो कंक्लूसिव डिस्कशन, कंक्लूजन जो है उनका, उनको ये नहीं विचार, मतलब वो निरा मतलब वो निराकार नहीं करते इस बात का कि कृष्ण नहीं थे या राम नहीं थे और वो भगवान के अवतार नहीं, वो चौबीस चौबीस अवतार या दस अवतार सबको मानते हैं, सबकी स्तुतियाँ करते हैं, सबकी मूर्तियाँ भी रखते हैं, सबकी पूजा भी करते हैं, इवन साक्षात मूर्ति की भी पूजा करते हैं। ऐसा व्यवहार में उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब निष्कर्ष निकालना है तो उनका निष्कर्ष ये रहता है कि जीव और ईश्वर दो वस्तु है नहीं। अभी जीव जैसा हमें लगता है पर हम ईश्वर ही हैं।
पर माया के कारण हमें लगता है कि हम जीव हैं।
Yes.
और अंततः जो परम सत्य है वो निर्गुण निराकार निर्वचनीय, जिसका वर्णन नहीं किया जा सकता, उस प्रकार से है। तो निष्कर्ष उनका इस प्रकार से है।
Yes Prabhu thank you very much I think इसी इसी सीरीज़ में मेरा फर्दर क्वेश्चन था कि
हाँ। बाकी शंकराचार्य ने चाहिए कृष्ण के ऊपर इवन जो स्तोत्र लिखे, भजे व्रजे कमंडम समस्त पाप खंडनम समस्त, तो अब देखिए उसमें गोपियों का भी वर्णन कर दिया है उन्होंने तो।
yes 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 यस yes
तो तो मतलब उस प्रकार से उनको वो मतलब पुराणों को स्वीकार करते हैं। जो वो आर्य समाज ही नहीं है कि पुराणों को नहीं मानते, लीलाओं को नहीं मानते हैं, वो सभी पुराणों को भी स्वीकार करते हैं, स्मृतियों को भी स्वीकार करते हैं। बल्कि आप देखिए जगन्नाथपुरी में जो डेटी वर्शिप की मेथड है शंकराचार्य के द्वारा स्थापित की गई है।
ओके अच्छा।
तो इवन शंकराचार्य ने जो मठ बनाए वो सब वैष्णव प्लेसेस है। द्वारका है, बद्रिकाश्रम है, रामेश्वरम है, जगन्नाथपुरी है, सब वैष्णव प्लेस है जहाँ पर उन्होंने मठ बनाए।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी राइट हाँ जी प्रभु जी। तो प्रभु जी जैसे मेन डिफरेंस जो हम लोग देखें, आपने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है थैंक you but इसके फर्दर मेरा प्रश्न है कि इसका मतलब शंकराचार्य जी का जो सिद्धांत है उसके हिसाब से जो भगवान है, जो परम, जो जो जैसे कृष्ण है, राम है, या माता माता है, या सेवा जो भी है, देवी देवता बड़े बड़े तो ये सब भगवान जो है, ये ये सगुण रूप में है बट ये माया के अंडर है, माया के प्रभाव में है ये।
हम्म। हाँ, माया से प्रभावित होते हैं, पर अंततः जो सत्य है वो कभी माया से प्रभावित नहीं होता है और निर्गुण निराकार है।
उसके हिसाब से।
पर जब ईश्वर अवतार लेते हैं तो सत्वगुण, सत्वतनु ऐसा प्रयोग करते हैं।
एग्जैक्टली हाँ जी।
भागवत में शब्द आता है सत्वतनु, पर हम उस सत्व का अर्थ करते हैं कि वो शुद्ध सत्व है, पर वो विचार करते हैं कि वो सत्व गुण से प्रभावित होते हैं।
हाँ जी। सो एज पर जो प्रभुपाद जो या गौड़िया वैष्णव में जो है, या एक शुद्ध भक्त का जो आचरण है, उसके हिसाब से जो सिद्धांत है, उसके हिसाब से जो भगवान है वो कभी भी माया के प्रभाव में नहीं आते, क्योंकि अगर वो माया के प्रभाव में आएँगे तो वो भगवान नहीं है फिर इसका मतलब।
हाँ।
भगवान का मतलब है कि ही इज़ अबव एवरीथिंग हाँ जी, और इनके हिसाब से सगुण भगवान की जो ये पूजा करते हैं, शंकराचार्य के जो सारे फॉलोअर्स हैं सारे तो वो भगवान की करते हैं, बट वो उनको माया के प्रभाव में करते हैं कि ये ये माया के सगुण हैं, but they are under the Maya.
हाँ, बराबर। हाँ, हाँ, हाँ। हम्म। हम्म। हाँ, नहीं, हाँ, वो, वो, वो मानते हैं कि इस, ये माध्यम है, इसका अभी पूजा करके अंत में तो हमें इसी में एक हो जाना है।
हाँ जी
हम्म।
हाँ जी, thank you very much, thank you so nice of you.
Okay, okay.
I think you explain it very nicely, ये डिफरेंस अच्छे से बताया आपने।
हम्म, हम्म, ओके ओके। और कोई प्रश्न किसी भक्त का है तो बता सकते हैं।
यस, एक्चुअली मैंने प्रभु जी, ओम प्रभु अगर हैं यहाँ पे तो वो ग्रुप्स के बारे में कुछ बताना चाह रहे थे। उन्होंने लिखा था उसमें मेन ग्रुप में कि they have form some groups, so maybe I don't know if he is here then he can.
उनकी माता यहाँ पर है, पर प्रभु जी तो शायद लॉगिन में दिखाई नहीं दे रहे हैं। अब वो अपने घर पर है कि पता नहीं, मुझे पता नहीं। कुंज विलासिनी माता जी का तो लॉगिन है इसमें किया हुआ है तो
अच्छा, yes yes, because recently he has made some groups and then उसमें अनाउंसमेंट में था कि that he will discuss more about groups, what are the task for the groups.
हाँ, Okay ठीक है, वो आपको बताएँगे शायद।
ठीक है, किसी के प्रश्न नहीं है तो हम आगे मतलब इस यहाँ पर इसको है समापन करते हैं। और अगर कुछ ऐसा है तो फिर मुझे क्वेश्चन भी फॉरवर्ड करना है तो भी कर सकते हैं, या जो भी है पूछ सकते हैं, मंदिर आकर भी पूछ सकते हैं। ओके, श्रील प्रभुपाद की जय।
जय।
गौर प्रेमानंदे, हरि हरि बोल।
Thank you.